अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से मज़ेदार झटपट बनने वाले मायो चिकन चटनी रोल। ये मैंने खुद ने क्रिएट की है और बहुत झटपट है और बहुत डिलीशियस भी है और क्रिस्पी आपने सुना कितनी बढ़िया सी। और ये देखिए माशाल्लाह क्या लग रही है और टेस्ट में भी बहुत बेहतरीन है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है 250 ग्राम चिकन बॉईल करी हुई है। बॉईल करने में कुछ नहीं, मैंने थोड़ा सा नमक डाला, वन फोर्थ कप जितना पानी डाला, दो छोटे चाय के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर अच्छा बॉईल कर लिया। बॉईल हो गया, चिकन गल गई तो मैंने फास्ट आंच करके थोड़ा सा पानी रहने दिया और बाकी का पानी सुखा दिया। और अब ठंडी हो गई तो मैं इसे श्रेड कर लेती हूँ। अच्छा, मैंने थाई पोर्शन लिया, आप चाहें तो ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। अब यहाँ पर एक कप टाइटली पैक्ड kothmir यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए धोए हुआ एक मिक्सर जार के अंदर। और चार मैं हरी मिर्चियाँ ले रही हूँ, आप कम या ज़्यादा अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। इसे ढककर बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए बिना पानी डाले। जब अच्छा ब्लेंड हो जाए तो इसे आप हमारी जो चिकन श्रेड करी हुई है उसमें डाल दीजिए पूरी तरीके से। अब जब आप डाल दें तो चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए सबसे पहले। और ये जो मिक्सर जार के अंदर जो भी थोड़ा बहुत लगा हुआ होगा ना, मैं वो भी ले लूंगी। तो समझिए ना, वन फोर्थ कप जितना मैंने पानी डाला मिक्सर जार के अंदर चलाकर मैं ये चिकन के अंदर डाल देती हूँ। अब इसे मिक्स कर लीजिए, बार बार चलाते रहिए और थोड़ा सा हमें पकाना है, ज़्यादा नहीं। अब आप कहेंगे पकाना क्यों है, क्योंकि क्या है ना, हमने ये kothmir यानी कि हरा धनिया जो लिया है, अब हम अगर ब्रेड के अंदर डालेंगे तो वो पानी छोड़ सकता है, तो हम थोड़ा सा पका लेते हैं, बस थोड़ा थिक हो जाए हमारा चिकन। ये आप देख सकते हैं अच्छा खासा गाढ़ा हो रहा है ना, तो वो पानी सुखा रहे हैं हम। हमारी ये जो kothmir कहिए, हरा धनिया कहिए, इसका पानी जो है ये सूख जाए बस और थिक हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए बंद और इसे मैं हल्का ठंडा होने साइड पर रख देती हूँ। तब तक ये ब्रेड है, ब्रेड के जो ये चारों साइड से जो कॉर्नर्स है, कट्ठे जो है वो काट लीजिए। आप छुरी से काटें या कैंची से काटें मेरी तरह। अब ये ठंडा हो चुका है। अब ये चिकन की चटनी के अंदर चार टेबलस्पून भरकर मायोनीज डाल दीजिए और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो ये अच्छी फ्लेवरफुल वाली है, हमारी मायो में फ्लेवर डालने की ज़रूरत नहीं थी, इसमें ही फ्लेवर है। तो ये बन गया हमारा बहुत अच्छा मायो वाला चटनी वाला चिकन का सॉसी टाइप। अच्छा, आप लेकिन ये है ना, मायोनीज तब डालिएगा जब कंप्लीटली हमारी चिकन ठंडी हो जाए उसके बाद। अब आप एक ब्रेड लीजिए, बेलन से इस तरीके से बेल लीजिए और हमारी ये जो चटनी है एक टेबलस्पून जितनी लगाएं। अब आपने जो शेप देना है आप दीजिए, ट्रायंगल दीजिए, रेक्टेंगल दीजिए, ओवल दीजिए, जो देना है। अब चारों ओर मैं पानी लगा देती हूँ और इसे इस तरीके से चारों ओर से ऐसा सील कर दीजिए। तो ये हमारे रोल के शेप में आ जाएंगे। साइड से भी थोड़ा सा इस तरीके से प्रेस कीजिए तो पानी की मदद से वो चिटक जाएंगे। तो ये बन गए हमारे।
मायो चिकन चटनी रोल कहिए या फिर कबाब भी कह सकते हैं। अब इसे साइड पर रख दीजिए, इसी तरीके से सारे बना लीजिए। अच्छा, मैंने साइड्स के लिए देखा है आपने पानी का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो आटा है हमारा सादा आटा, उसकी लई से जैसा हम समोसे को कैसे लई से रैप करते हैं तो एंड में लई लगाकर उसको सील करते हैं, आप चाहें तो उससे भी कर सकते हैं। अच्छा, थोड़ा बहुत साइड से निकल रहा है और आपको ऐसा लग रहा है कि अरे अरे ये निकल रहा है, ये खुला है, कोई बात नहीं है, टेंशन मत लीजिए और इसे आधे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए। बट मेरे पास समय नहीं था तो मैं अभी नेक्स्ट डे इसका प्रोसीजर शुरू करती हूँ। मैंने फ्रिज में रख दिया था, अब मैं नेक्स्ट डे शुरू कर रही हूँ, लेकिन आप आधे एक घंटे के लिए फ्रिज में रहने दीजिए। थोड़ा सा वो पानी जो हमने लगाया उससे वो थोड़े से सेट हो जाएंगे और बंद हो जाएंगे, सील हो जाएंगे। तब तक एक घंटे के अंदर चलिए अब एक बाउल के अंदर एक अंडा डाल दीजिए, थोड़ा बहुत नमक और एक दो टेबलस्पून जितना दूध डालकर बहुत अच्छा फेंट लीजिए। अब आप एक ब्रेड लीजिए हमारा, इसे अच्छे से लोटिए अंडे के अंदर और उसके बाद ब्रेड क्रम्स के अंदर वेल कोट कीजिए चारों ओर से, सब जगह से, और ये बन गया हमारा एक मायो चिकन चटनी रोल कहिए या कबाब कहिए। इसे साइड पर रख दीजिए, इसी तरीके से सारे बना लीजिए। जब सारी बना लें तो फिर से आधे एक घंटे के लिए फ्रिज में रहने दीजिए। एक घंटे के बाद उसे फ्राई कर लीजिएगा। अब आप चाहें तो इसे स्टोर कर कर फ्रीज करके तकरीबन दो हफ्ते तक रख के खा सकते हैं। मैं क्या कर रही हूँ, मैं आज नहीं बना रही हूँ, मैं कल बना रही हूँ, तो मैं नीचे बटर पेपर या प्लास्टिक नहीं लगा रही हूँ। मैं डायरेक्टली एयरटाइट कंटेनर के अंदर डालकर इसे ढक कर फ्रिज में रख देती हूँ। नेक्स्ट डे मैं बनाने वाली हूँ। अब अगर आप एक दो हफ्ते तक रख के खाना चाहते हैं तो नीचे या फिर बटर पेपर रख दीजिए या फिर प्लास्टिक रख दीजिए और ये सारे इस तरीके से लाइन सर लगा के रख दीजिए। फिर सेकंड लाइन मत लगाइएगा, फिर से बटर पेपर या फिर प्लास्टिक लगाइए और उसके ऊपर फिर आपके ये जो ब्रेड हमारे ये जो बने हुए हैं मायो ब्रेड चटनी, उनकी लाइन लगा दीजिए और फिर ढक कर फ्रीजर में रख दीजिए। जब भी मन करे निकाले, थॉ करें और फ्राई करें। फिर से नेक्स्ट डे हो चुकी है, तो अब मैंने यहाँ तेल गरम पर रख दिया है। आप चाहें तो वहीं से एक घंटे के बाद प्रोसीजर शुरू कर सकते हैं। तेल अच्छा गरम हो जाए, मीडियम आंच कर दीजिए और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर हमारे ये मायो चिकन चटनी रोल्स डाल दीजिए। बहुत ज़्यादा मत डालिए, फ्यू एट अ टाइम डालिएगा और इन्हें उलट पलट करते हुए लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए वहाँ तक पका लीजिए, क्योंकि अंदर से तो वो पके हुए ही हैं, बाहर से हमें बस लाइट गोल्डन ब्राउन होंगे तो क्रिस्पी हो जाएंगे, क्रिस्पी हो जाएंगे तो निकाल कर नितार कर मैं टिश्यू पेपर के ऊपर नहीं रखती हूँ, मैं छन्नी के ऊपर रख देती हूँ। तो छन्नी के ऊपर रखने के बाद नीचे कुछ पतीली या कुछ रख दीजिए सो दैट जो भी तेल हो वो सारा ड्रेन आउट हो जाए, निकल जाए ना, पतीले के अंदर आ जाए। इसी तरीके से बैचेस के अंदर फ्राई कर लीजिए और ये देखिए कि आप बढ़िया से बन गए। मैं इसे एक खूबसूरत प्लेट में निकाल लेती हूँ, थोड़ी सी kothmir ऊपर से डाल के बढ़िया से सर्व करती हूँ। जो साइड पर रखी है ये लाल जो मिर्चों वाली चटनी आती है, स्पाइसी नहीं होती लेकिन बहुत चटाकेदार और चटपटी होती है, ज़रूर बनाइएगा। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। आप चाहें तो हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, हरी चटनी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन के अंदर है। वैसे मैंने बहुत सारी रमज़ान रिलेटेड रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की है, आप लोगों के लिए लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, वो भी आप चेक कर लीजिएगा।
तो ये आप देख सकते हैं कितने क्विक और इजी बने हैं माशाल्लाह हमारे लोग। और ये देखिए कितने क्रिस्पी और करारे हैं और आप देख सकते हैं ऑयली भी नहीं है, मेरे हाथ में ऑयल भी नहीं दिख रहा होगा आपको। मैं खोल के दिखा देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आ क्या मज़े और टेस्ट में तो इतने बेहतर है ना, आप मुझे याद कर करके <laughs> दुआएं दोगे, इतनी मज़ेदार और बढ़िया बनती है, बहुत ही डिलीशियस बनती है। बस एक बात का ख्याल रखना है कि हरी मिर्च आपके स्वाद अनुसार डालिएगा, बाकी सारा परफेक्ट है। बच्चे तो ऐसे खाएंगे ना, मज़ा आ जाएगा। और बहुत इजी और क्विक भी है। आपने देखा ये मेरी पर्सनल रेसिपी और मेरी पर्सनल फेवरेट भी है, ज़रूर बनाइएगा। और अगर अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में रिकमेंड भी कीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये रेसिपी बनाए तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।